नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? <clears throat> तो आप सभी को पता होगा कि ParamBirSingh ने लगभग लगभग पूरे एक हजार पत्रकारों पे, मतलब पूरे रिपब्लिक भारत पे, पूरा रिपब्लिक टीम पे एफआईआर कर दिया है। दो सौ केस तो पहले ही चल रहे थे, अब फिर से लगभग लगभग पूरे पत्रकारों पे, पूरे टीम पे, पूरा का मतलब रिपब्लिक के कंपनी पे ही पूरा केस कर दिया। और क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ा अपराध किया है ना। आज मैं डायरेक्ट अर्नब जी से बात करना चाहती हूँ। आज सुमन पांडे के कुछ सवाल पूछते हैं, पूछता है भारत, पूछता है भारत। आज कुछ सवाल मेरे अर्नब जी से, और सुमन पांडे पूछती है और इसके साथ सीरियसली पूछता है भारत। अर्नब जी, मेरे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्या पड़ी है आपको इतना बड़ा सच सामने लाने का? क्या मतलब, क्या मिल जाएगा आपको इससे? आपको पता नहीं है कि अभी महाराष्ट्र सरकार चल रही है महाराष्ट्र में, क्या मतलब आपको इन सबसे? क्यों लड़ रहे हो आप सुशांत सिंह राजपूत के लिए? क्यों, क्यों लड़ रहे हो आप दिशा सालियान के लिए? क्यों लड़ रहे हो आप पालघर के साधुओं के लिए? क्यों लड़ रहे हो आप इतने सारे चीजें जो हो रही है? आप देखो ना, सीखो ना कुछ पत्रकारों से। देखो कैसे अटैची और कैसे पैसे के दम पे पूरा पत्रकारिता चेंज कर देते हैं वो लोग। ठीक है, माना कि अभिव्यक्ति की आजादी है, माना कि चौथा पिलर माना जाता है ये इन, आ, पूरे न्यूज मीडिया को, स्तंभ, चौथे स्तंभ में आते हो आप लोग, लेकिन क्यों, क्या मतलब क्या है? आप क्या आज तक वालों से सीखो कुछ, इंडिया टुडे वालों से सीखो कुछ। सीबीआई की जब जांच पड़ताल शुरू होने वाली थी तो देखा महाराष्ट्र सरकार उद्धव जी ने कैसे मना कर दिया। क्यों? क्योंकि उद्धव जी को आपकी फिक्र है कि ParambeerSingh ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था आपको एक्सपोज करने के लिए, सीबीआई कहीं और बुरी तरीके से एक्सपोज ना कर दे आपको, इसलिए उन्होंने महाराष्ट्र सरकार ने सीबीआई को जांच पड़ताल करने के लिए महाराष्ट्र में एंट्री तक के लिए मना कर दिया। आपको तो thank you बोलना चाहिए, आप हमेशा उनको उंगली करते रहते हो। आपको पता है अभी सोनिया का तो एक तीन, you know, त्रिकोण है, ट्रायंगल है, तीन कोना है ये सोनिया एंटोनियो को, इसमें बस नाम है। अभी सोनिया सिर्फ स्टेट में बैठी है तो देखो ये हाल है। कभी सोचा है सोनिया सरकार जब सेंट्रल में आ जाएगी फिर क्या होगा? अभी तक आप जेल में होते, अभी तो सिर्फ हजार स्टाफ के ऊपर आपके एफआईआर ही हुई है। ये हजार स्टाफ की एफआईआर से अभी तक आपको मतलब thank you बोलना चाहिए कि अभी तक आपको जेल में नहीं भेजा गया। पता है क्यों? क्योंकि अब स्टेट में अभी सोनिया सरकार है। कभी सोचा आपने सेंट्रल में अगर सोनिया एंटोनियो होती और तो फिर क्या होता आपका? Thank you बोलो आप उद्धव जी को, परमवीर जी को, शरद पवार जी को। पता परमवीर जी कितना आज्ञाकारी हैं, कितने मतलब कितने आज्ञाकारी हैं ये, कितना तलवा चाटते हैं ये उद्धव जी का। सीखो कुछ ड्यूटी कैसे होती है। ये इनका जो हम जितने टैक्स पेयर है ना भारत के, उस टैक्स से इनकी सैलरी मिलती है, लेकिन देखो जनता को कैसी मतलब सही वाली लेकर रखते हैं ये लोग। जनता को अपने पैरों की धूल समझते हैं ये, मीडिया को अपने चोट पैरों की धूल समझते हैं ये। तो आप क्यों नहीं बने इनकी पैरों की धूल, क्यों नहीं बने इसकी जूती? सीखो कुछ आज तक वालों से, सीखो कुछ इंडिया टुडे से। चमचागिरी नहीं सीखी क्या आपने? तो क्या हुआ कि आपकी पूरी फैमिली डिफेंस में है? तो क्या हुआ कि आपकी मदर एक बहुत बड़ी एनजीओ में चलाती हैं और हमेशा से देश सेवा किया है? पर ये देशभक्तों का, राष्ट्रवादियों का, राष्ट्रभक्त का टाइम गया। सीखो कुछ उद्धव जी से। क्या फर्क पड़ता है दिशा सालियान के साथ निर्वस्त्र करके, उसके साथ जघन्य अपराध करके उसको चौदहवें मंजिल से फेंक दिया गया, क्या फर्क पड़ जाता है? क्या हो गया अगर पालघर के साधुओं को बेरहमी तरह से मार दिया गया, उनकी लिंचिंग हुई, क्या फर्क पड़ता है सुशांत सिंह राजपूत को मार के टांग दिया गया तो क्या हो गया? इससे क्या आपको ये सब चीजें बतानी थी? जी नहीं, आपको ये नहीं बतानी थी। सीखो कुछ आज तक और इंडिया टुडे वालों से। ये बिल्कुल नहीं चलाना था आपको। आपने पत्रकारिता को जो आपने मीडिया और जो पढ़ाई करते वक्त जो आपको सिखाया गया था, पढ़ाया गया था, उसको आप इतना सीरियसली ले लोगे? इतना सीरियसली कोई नहीं लेता जितना आपने ले लिया है। जब अपने वर्दी को सीरियसली नहीं लिया परमवीर जी ने, अपने इस बड़े, इतने बड़े जो सम्मान और आन मान सम्मान होता है एक पुलिस कर्मियों की वर्दी, उसको जब पूरे मुंबई पुलिस ने जब सीरियसली नहीं लिया, उद्धव सरकार ने जब चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठते हुए जब ओथ लिया था कि देश की सेवा करूंगा, जनहित के लिए खड़ा रहूंगा, राष्ट्र के लिए सब कुछ करूंगा, राष्ट्र नाम सम्मान के लिए सब कुछ करूंगा, भारत माता की जय, जय हिंद करते जो नारे लिए थे, जो ओथ लिए थे, जो शपथ लिए थे, जब उसको उन्होंने सीरियसली नहीं लिया, उसकी उन्होंने धज्जियां उड़ा दी। जिस शिवाजी महाराज के नगरी में वो बैठे हैं, जिस शिवाजी महाराज के धरती पे वो खड़े हैं, जिस बाला साहब ठाकरे के वो पुत्र हैं, जब उसका उन्होंने धज्जी उड़ा दिया, आपको क्या पड़ी है पत्रकारिता की? आज अच्छा लग रहा है आपको पूरा टीम आपका जेल जाएगा तो फिर आप बोलोगे उद्धव जी आपके साथ ऐसा कर रहे हैं। क्यों क्यों उद्धव जी ने क्या गलत किया? तो क्या कौन सी बड़ी बात हो गई? आपको समझ में नहीं आता। उन्होंने आपके नाम पे बात की, एक एक ऐसी डिटेल करके प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक जो हंसा ग्रुप ने क्या बोला आपने उसको पब्लिक कर दिया। कंगना रनौत के साथ क्या हुआ उसको आपने यूं बता दिया, मतलब कंगना रनौत को अपने चैनल पे ही बुला लाया। तो क्या हुआ कंगना रनौत ने अगर इन लोगों के खिलाफ, इन लोगों के का नकाब जो है, जो इतने चरसी गंजेड़ी गैंग है बॉलीवुड की, उसके खिलाफ एक एक्सपोज किया, नेपोटिज्म क्या है बॉलीवुड में उसको एक्सपोज किया, तो कंगना रनौत ने जो किया आपने वो भी बता दिया, उसके बारे में ऐसे खुलासा कर दिया, आपने कंगना रनौत का सपोर्ट किया। आपको नहीं पता कि भारत में अगर आप महाराष्ट्र सरकार में, महाराष्ट्र में अगर आपका स्टूडियो है तो आपको क्या बोलना है, आपको पता है कितने ताकतवर हैं ये लोग? औरंगजेब, महाशासक, अकबर, इन सब के फॉलोअर और इनके जो पुलिसकर्मी है ना, महाराष्ट्र पुलिस, आपको पता है कितने मतलब कितने महान है ये लोग? जो हमारे ब्रिटिश के शासक थे, जो भारत पे रूल करते थे, जो अंग्रेज लोग हमारे भारतीयों को मारते थे, उसको अपना आइडल मानते हैं ये। और आपने इनसे पंगा ले लिया। बहुत क्यों क्यों, क्या पड़ी है आपको? सच में क्या रखा हुआ है? मतलब हम भारत की जनता बेवकूफ हैं जो आपका सपोर्ट कर रहे हैं। क्या मतलब उद्धव जी, क्या उद्धव जी? अब ठीक लग रहा है उद्धव जी? क्योंकि मैंने आपको अगर ParambeerSingh को बेवकूफ बोला और अगर ParambeerSingh को अगर मैंने गलत बोला तो आप तो एफआईआर कर दोगे ना सुमन पांडे के नाम पर और ये पूरे भारत की जनता के नाम पर, क्योंकि भारत की जनता के अकाउंट में 500-500 रुपए आते हैं ना उद्धव जी, है ना ParambeerSingh? ये है इन लोगों की सच्चाई। ये बुरा लग गया ना आज आपको, तो मतलब आप लोगों ने अपनी सारी हदें क्रॉस कर दी, आज हद मचा दी आप लोगों ने। मतलब जो सच्चाई दिखा रहे थे अर्नब गोस्वामी, उससे आपको इतनी प्रॉब्लम हो गई, इतनी मिर्ची हो गई कि पहले आपने प्रदीप भंडारी को पकड़ लिया, उससे पहले अनुज को पकड़ लिया, उसके बाद आपने दम से 200 से ऊपर आपने समन और एफआईआर जारी कर दी अर्नब गोस्वामी के नाम पर, उससे भी आपको चैन नहीं मिला। तो आज फिर दिन दहाड़े कल उन्होंने मारपीट की है और उसके बाद उनसे पूछा गया निरंजन जी से कि निखिल जी से कि किसने किया ये, कौन कर रहा है ये पत्रकारिता, आपके आप नाम बताओ। उन्होंने सिर्फ ये बोला कि हर एक इंसान सच के लिए लड़ता है रिपब्लिक भारत में, क्योंकि हम रिपब्लिक, रिपब्लिक भारत का जो हमारा चीफ एडिटर है अर्नब गोस्वामी, वो सच के साथ बोलता है और वही सवाल करता है जो पूरा भारत पूछता है। और इतना ही नहीं, इन लोगों को इससे भी आपत्ति है कि वो जो लाइन बोला जाता है ना कि पूछता है भारत, जो हम पूछते हैं वही सवाल ये पूछकर बताते हैं दुनिया को कि हाँ ये सवाल भारत पूछ रहा है, इस पर भी केस हुआ था। कितने केस, मतलब उद्धव जी नहीं आता यार सरकार चलाना तो मान लो ना, छोड़ दो ना कुर्सी। इतनी इज्जत से ना सुमन पांडे ने कसम से बात नहीं की आज तक आपसे, क्योंकि हरकतें नहीं की आपने इज्जत वाली। आज फिर भी इतनी इज्जत से बात कर रही हूँ जबकि काम आपने दो कौड़ी वाली भी नहीं की है, फिर भी आज इतने रिस्पेक्ट से आपसे बात कर रही हूँ। कुर्सी छोड़ दे, कृपया करके कुर्सी छोड़ दे। और रिस्पेक्ट करूंगी हमारे प्रधानमंत्री जी से, रिस्पेक्ट करूंगी हम अपने, मैं अपने राष्ट्रपति जी से, कृपया करके राष्ट्रपति नियम लागू करें, क्योंकि अब पानी सर से ऊपर जा रहा है। अब भारत की एक एक जनता एक माननीय चीफ मिनिस्टर को गाली देता हुआ नजर आएगा तो शायद ये शोभा ना दे।
और मेरा अगला वीडियो इतने इज्जत से, इतने प्यार से नहीं बनेगा। अगर कोई नई हरकत आई तो या तो माफीनामा मांग ले, या आप एफआईआर जो आपने करी है ना आपने वापस ले लें, क्योंकि आप इतना बौखला गए हो स्टिंग ऑपरेशन से। पर मैं बिल्कुल भी शॉक्ड नहीं हूं दोस्तों। आप सभी को याद होगा स्टिंग ऑपरेशन जब राघवेंद्र शुक्ला ने किया था, जब हुआ था, तो उसके साथ उसने यही बोला था कि दो से तीन दिन में कुछ बहुत शॉकिंग होने वाला है, फिर कुछ नया चीज आने वाला है। ये मतलब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस और इस तरीके की टीआरपी स्कैम तो बहुत छोटी चीज है, अभी दो से तीन दिनों में कुछ बड़ा होने वाला है, तो ये हो गया बड़ा। तो पूरी भारत की जनता तो वैसे भी वेट कर रही थी। राघवेंद्र शुक्ला जी ने स्टिंग ऑपरेशन में तो पहले ही बता दिया था उन्होंने, तो चौंकने वाली तो कोई बात ही नहीं है इसमें। इन्होंने मतलब चार साल का पूरा ब्यौरा मांगा, दस मिनट में अर्नब गोस्वामी प्रस्तुत हो, साक्षात धा you know साक्षात जैसे भगवान को बोलते हैं ना, प्लीज सामने आ जाइए, दर्शन दीजिए, वो अर्नब गोस्वामी से ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं। तो एक आदमी के पीछे ऐसे हाथ धो के पड़ गया सिर्फ इसलिए कि वो सच ना दिखा सके, वो सुशांत सिंह राजपूत के बारे में ना बता सके। भारत की जनता को कैसे चुप कराओगे? आपने अर्नब गोस्वामी को कहां से कहां पहुंचा दिया, आपको अंदाजा भी नहीं है। इस पूरे दशक का ना सबसे अच्छा पत्रकार साबित होने वाला है वो, और हो चुका है। दोस्तों, अब मुझे आपको और हम सबको महाराष्ट्र सरकार को बताना है कि हम किसके साथ हैं और हमें कैसी पत्रकारिता चाहिए और अभिव्यक्ति की आज़ादी क्या है, जरा बताइए इनको। क्योंकि जब इनको लगता है कि एक freedom to speak, freedom of speech, freedom of right, सब कुछ इनके पास है। ये अलग बात है, इनका नियम कानून कुछ हमारे समझ में नहीं आ रहा है, किस नियम कानून के तहत ये चल रहे हैं। एक अच्छे सच्चे पत्रकार को, जो कि दलाल नहीं है, जो इनसे जिसको खरीद नहीं पाए एक्चुअली, इन्होंने शाम दाम दंड भेद सब कुछ लगा लिया, फिर भी ये अर्नब गोस्वामी को, रिपब्लिक टीम को खरीद नहीं पाए, क्योंकि वो गणतंत्र है, वो खुद एक गणतंत्र है, गणतंत्र टीवी है वो, उसको खरीद नहीं पाए ये, क्योंकि भारत की गणतंत्रता को, भारत की स्वतंत्रता को खरीदना अब मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और ये भारत की जनता सब कुछ जानती है उद्धव जी। तो उद्धव ठाकरे, तुम्हारी जो हरकत है ना दो कौड़ी वाली, आज वो तुमने जो किया है, और ParambeerSingh जिसके वजह से तुम ये चाटुकार बने हो ना, ये इतने बड़े जो चाकर बने हुए हो, जिसके तलवे आप चाट रहे हो, ये पैसा जो सैलरी भी आती है ना, ये भारत की जनता जो टैक्स पे करती है ना, उससे मिलती है आपको। तो जरा अपना वर्दी की सम्मान करें। अब तो आपने जो इतनी ओछी हरकत की है, आपको तो अपनी वर्दी उतार के रख देनी चाहिए। और ये सरकार जिसके वजह से आज पूरी, और ऐसे ParambeerSingh की वजह से जो मुंबई पुलिस ड्यूटी के लिए नामी था, आज पूरी मुंबई पुलिस के ऊपर लोग थूकते हैं।
क्या किया ParambeerSingh तूने? क्या फायदा पंगा लेने से? वैसे भी तू कुछ नहीं कर सकता रिपब्लिक का, ना कुछ कर सकता है तू अर्नब गोस्वामी का, क्योंकि वो सबका बाप है। देख अभी कल तो एक देखना, कल अभी आज तुमने किया ना, मैं एक दिन में किया, अब 24 घंटे में इसका जवाब मिलने वाला है। वेट एंड वॉच। जय हिंद दोस्तों।